हेले फ्रेंड्स मैं हुस्नेहा और आपका मेरे चैनल में स्वागत है तो ओनलाइन ब्लाउस लेने चाहिए या नहीं मैं अपना पर्सनल एक्सपिरियंस बता रही हूं आपको और अगर आपको स्टिश कराने का टाइम नहीं तो आप मंगा सकती है या फिर आपको हमेशा नही यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं है मेरे पास 2-3 ब्लाउस है मैं ज्यादा आउनले ब्लाउस नहीं पर्चेस करती क्योंकि मैंने देख लिया है कि यह फिल्कुल अच्छ नहीं होते तो ऊपर से देखने में तो यह बहुत सुन्दर लगेंगे डिजाइन भी ऐसे एक से बन नहीं लगता है अजीब साही फिलिंग्स लाता है इसको पहनने के बाद आप फ्री होकर आप कहीं आ जा नहीं सकते कुछ काम निकस्क्ति आइसा है यह इस व्लाउस और मेरा पर्सनल एक्स्पिरियंस है क्योंकि मैंने मंगा के देख लिया है कैसा है और में पास एक और यह मैंने मंगाया था और यहां पर आप देखेंगी मैंने एक से दो बार ही इसको पहना है और यह दिखें यहां से यह निकल गया है सिर्फ यह लगता है कि बिल्कुल नाप का कपड़ा रहता है जिसमें इलो स्टिच कर देते हैं उपर से ले से वगारा लगा दी है तो बस हु और अंदर जो इसमें दिया हुआ है आप देख सकते हैं कॉटन नहीं है मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आता उनलाइन ब्लाउस इसलिए मैं नहीं पर्चिस करती एक दो मंगाया था शुरू में उसके बाद मुझे समझ में आया कि यह लेने लाइक नहीं है और अगर आ अगर श्रीच कराने का नहीं है तो आप जाके लिए वह ज्यादा बेहतर है ऑनलाइन पर्चेस करने से इसे क्वाल्टी भी बहुत अच्छी है फैब्रिक भी इतना अच्छा फैब्रिक तो ऑनलाइन मिलेगा ही नहीं जिते भी ब्लाउसर से किसी करें इस्तरा कर नहीं है इ नहीं होता है 1500 से 200 तक मिल जाएगा राम से ब्लाउस और मुझे बहुत कमफटेबल बहुत अच्छा लगाए जिते भी मेरे रेडिमेट ब्लाउस जो मैं यहां से पड़ा बजा से पर्चेस करती हूं तो उससे मुझे ज्यादा पसंद आते हैं इन सब की अप इच्छा तो यह मेरा रीवियो और उमीद करती हूं आपको वीडियो हेल्फुल लगी होगी तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सुस्क्राइब करने अमल खुलेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो तक बनी रहे हैं मेर चैनल पर धनिवाद